Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. हम लोग कर रहे हैं rajasthan का इतिहास, जिसमें चैप्टर फाइव में हमने पार्ट वन में rajasthan की चित्रकला के बारे में पढ़ लिया था। नेक्स्ट यहाँ तक हमने कंप्लीट किया था। आज हम करेंगे बीकानेर शैली। चलिए स्टार्ट करते हैं। बीकानेर शैली का प्रादुर्भाव सोलहवीं सदी के अंत में माना जाता है। तो सोलहवीं सदी के अंत में माना जाता है बीकानेर शैली का प्रादुर्भाव। राव राय सिंह, तो याद आया होगा आपको जब हमने बीकानेर के शासकों के बारे में पढ़ा था, तो राव राय सिंह, इनके समय में बहुत सारे चित्रकला चित्रित ग्रंथ जो है वो सामने आए थे। तो इसीलिए जो शासकों के बारे में, राजवंशों के बारे में हमने पहले से ही जान लिया। अब हमें इनके नाम आते ही पता लग जाएगा कि ये कहाँ के शासक हैं। तो राव राय सिंह के समय चित्रित भागवत पुराण में इस शैली के प्रारंभिक चित्र मिलते हैं। तो इंपॉर्टेंट लाइन है, इसे आप नोट करिएगा। राव राय सिंह के समय चित्रित भागवत पुराण में इस शैली के प्रारंभिक चित्र मिलते हैं। किस शैली के? बीकानेर शैली के। बीकानेर नरेश राय सिंह मुगल कलाकारों की दक्षता से प्रभावित होकर कुछ को अपने साथ ले आए थे। तो ये जो थे बीकानेर के राव राय सिंह, ये मुगल कलाकारों से, चित्रकारों से बहुत प्रभावित हुए थे, जिसके कारण कुछ चित्रकारों को तो ये अपने साथ ही बीकानेर लेकर आए थे, जिनमें दो के नाम प्रमुख हैं, उस्ता अली रजा और उस्ता हामिद रुकनुद्दीन। इन दोनों के नाम इंपॉर्टेंट है, इनको ये अपने साथ जो है वह बीकानेर लेकर आए थे। इन्हीं दोनों कलाकारों की कलाकृतियों से चित्रकारिता की बीकानेर शैली का उद्भव हुआ। तो बीकानेर शैली का उद्भव कहाँ से हुआ हमने देखा, भागवत पुराण में इस शैली के पहले चित्र मिलते हैं। राव राय सिंह जो है वो मुगल चित्रकारी से इतने प्रभावित हुए थे कि उस्ता अली रजा और उस्ता हामिद रुकनुद्दीन, इन दोनों को बीकानेर लेकर आए थे और यहीं से बीकानेर शैली का उद्भव माना जाता है। यहाँ दो परिवारों का चित्रकला पर विशेष प्रभाव पड़ा। बीकानेर शैली में दो परिवारों की चित्रकला का बहुत अधिक प्रभाव पड़ा। अब वो दो जो परिवार थे वो कौन थे? मथेरण परिवार प्रारंभिक जैन मिश्रित राजस्थानी शैली के चित्र बनाने में सिद्धस्थ था। तो एक तो था मथेरण परिवार, जो कि किस प्रकार के चित्र बनाने में सिद्धस्थ था? राजस्थानी शैली के चित्र बनाने में सिद्धस्थ था। और दूसरा जो परिवार था वो था मुगल दरबार से उस्ता परिवार, मुगल शैली के चित्र बनाने में सकुशल था। इस परिवार ने ऊंट की खाल पर सोने का चित्रण करके उस्ता कला विकसित की। किस परिवार ने? मुगल शैली के जो चित्रकार बनाने वाले मुगल दरबार के जो उस्ता परिवार था वह इसमें सिद्धस्थ था। तो अब यहाँ से जो एक और प्रश्न है वो क्या है कि उस्ता कला क्या होती है? उस्ता कला जो ऊंट की खाल के ऊपर जो सोने का चित्रण किया जाता है उसे उस्ता कला कहते हैं। इसमें माहिर कौन है? मुगल दरबार के उस्ता परिवार के लोग, ठीक है। और मथेरण परिवार जो है वो राजस्थानी चित्रशैली के चित्र बनाने में सिद्धस्थ था। अकबर ने स्वयं अपने दरबार में इन उस्ता कलाकारों को सम्मानजनक स्थान प्रदान किया था। बीकानेर शैली का विशुद्ध रूप अनूप सिंह के राज्यकाल में दिखाई दिया। तो प्रारंभ तो हो गया था राव सिंह के समय और इसके जो विशुद्ध रूप है वो अनूप सिंह के राज्यकाल में दिखाई दिया। विशुद्ध यानी कि और भी अच्छे तरीके से। उनके समय के प्रसिद्ध कलाकारों में रामलाल, अली रजा, हसन आदि के नाम उल्लेखनीय है। महाराजा अनूप सिंह के समय में उस्ता परिवार ने, याद आया होगा कौन सा उस्ता परिवार, मुगल दरबार से संबंधित है, जो इसने मुगल चित्रकारी के साथ साथ देखिए हिंदू कथाओं, संस्कृत, हिंदी, राजस्थानी काव्यों को आधार मानकर सैकड़ों चित्र बनाए। ठीक है, इस समय यह शैली चरमोत्कर्ष पर पहुंच गई। अठारहवीं सदी में ठेठ राजस्थानी शैली में चित्र बने, उनकी रंगत ही अलग थी। तो, तो वो कहाँ के थे? मुगल दरबार के थे, लेकिन फिर भी उन्होंने हिंदू कथाओं, संस्कृत, हिंदी, राजस्थानी काव्य, इनको आधार मानकर बहुत सारे चित्र जो है वो बनाए थे। तो बीकानेर शैली का जो विशुद्ध रूप है वो अनूप सिंह के राज्यकाल में दिखाई दिया और अनूप सिंह अनूप सिंह के समय कलाकार थे रामलाल, अली रजा और हसन। बीकानेर शैली में मुगल स्कूल के मिश्रित प्रभाव के फलस्वरूप इकहरी, तनवंगी, कोमल ललनाओं का अंकन, नीले, हरे, लाल, बैंगनी, जामुनी, सलेटी रंगों का प्रयोग, शाहजहां और औरंगजेब शैली की पगड़ियों के साथ ऊंची मारवाड़ी पगड़ियां, ऊंट, हरिन, देखिए हरिन बिल्कुल सही लिखा हुआ है, हिरण नहीं होता है, हरिन होता है। बीकानेरी रहन सहन, राजपूती संस्कृति की छाप विशिष्ट रूप से देखने को मिलती है। बरसते बादलों में से सारस, मिथुन की नयनाभिराम आकृतियां भी इस शैली की विशेषता हैं। यहाँ फव्वारों, दरबारों के दृश्य आदि में दक्षिण शैली का प्रभाव भी दिखाई देता है। तो ये कुछ बीकानेर शैली की विशेषताएं हैं जहां हमें थोड़ा बहुत याद रखना है। यहाँ से प्रश्न जो है वो नहीं आता है, लेकिन फिर भी याद रहना चाहिए कि इस शैली की विशेषताएं होती है कि इसमें नीले, हरे, लाल, बैंगनी, जामुनी, स्लेटी रंगों का यूज हुआ है। यहाँ पर जानवरों के चित्र, ऊंट, हरिन और इसके अलावा राजपूती संस्कृति, रहन सहन, इन सभी के दृश्य जो है वो इसमें चित्रकारी में दिखाई देते हैं। किशनगढ़ शैली। किशन सिंह ने सन सोलह सौ नौ ईस्वी में किशनगढ़ राज्य की नींव डाली। राज परिवार पर बल्लभ संप्रदाय के प्रभाव के कारण राधा कृष्ण की लीलाओं का साकार स्वरूप चित्रण के माध्यम से बहुलता से हुआ। तो किशनगढ़ शैली में अधिकतर चित्र जो है वो राधा कृष्ण की लीलाओं पर आधारित माने जाते हैं। किशनगढ़ शैली जो है इसकी नींव किसने डाली? किशन सिंह ने सोलह सौ नौ ईस्वी में किशनगढ़ राज्य की नींव जो है वो डाली। उसके बाद ही किशनगढ़ शैली जो है उसका प्रभाव दिखाई दिया। राजा सावंत सिंह का काल किशनगढ़ शैली की दृष्टि से स्वर्ण युग कहा जाता है, यानी बहुत ज्यादा ही इस शैली का प्रभाव दिखाई दिया राजा सावंत सिंह के काल में, इसीलिए इनके काल को किशनगढ़ शैली की दृष्टि से स्वर्ण काल कहा जाता है, याद रखना है। और इन्हीं के समय इन्हीं के समय नहीं, ये जो सावंत सिंह ही थे इन्हीं को नागरीदास के उपनाम से भी जाना जाता है। तो आप लोगों ने नागरीदास का नाम सुना होगा, तो सावंत सिंह नागरीदास के उपनाम से ही प्रसिद्ध थे। इनके काव्य प्रेम, गायन, बनी ठनी के संगीत प्रेम और कलाकार मोरध्वज निहाल चंद्र के चित्रांकन ने इस समय किशनगढ़ की चित्रकला को सर्वोच्च स्थान पर पहुंचा दिया था। बनी ठनी को एरिक डिक्सन ने भारत की मोनालिसा कहा है। भारत सरकार ने उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में बनी ठनी पर डाक टिकट भी जारी किया था। तो ये क्वेश्चन तो आपके पूछा भी जा चुका है, आप लोगों को पता होगा कि बनी ठनी जिसे भारत की मोनालिसा कहा जाता है, किसने कहा? एरिक डिक्सन ने। और इन्हें उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में डाक टिकट भी जारी किया गया था भारत सरकार द्वारा बनी ठनी पर। ठीक है, याद रखना है, ये पूरा पैराग्राफ ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसमें हमने क्या क्या देखा कि किशन सिंह ने सबसे पहले किशनगढ़ राज्य की नींव सोलह सौ नौ ईस्वी में डाली और राजा सावंत सिंह का काल जो है वो किशनगढ़ शैली की दृष्टि से स्वर्णयुग माना जाता है। सावंत सिंह को ही नागरीदास के नाम से जाना जाता है और इन्हें एरिक डिक्सन ने भारत की मोनालिसा कहा। भारत सरकार ने उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में बनी ठनी पर डाक टिकट भी जारी किया था। अब किशनगढ़ शैली की कुछ विशेषताएं हैं और वो क्या है कि इस चित्र शैली में पुरुषाकृति में लंबा इकहरा नील छवि युक्त शरीर, मोती जड़ित श्वेत या मूंगिया पगड़ी, उन्नत ललाट, खंजनाकृत कर्णांत तक खिंचे विशाल अरुणाभ नयन, नारी आकृति में तनवंगी लंबी गौरवर्ण नुकीली चिबुक, सुराहीदार गर्दन, पतली कमर, लंबी कमल पंखुड़ी सी आंखें चित्रित की गई। दूर दूर तक फैली झील, इनमें केली करते हंस, बतख, सारस, तैरती नौकाएं, केले के गाछ, गाछ शायद वृक्ष या पेड़ को बोलते हैं, केले के गाछ एवं रंग बिरंगे उपवन, चांदनी रात में राधा कृष्ण की केली क्रीड़ाएं, प्रातःकालीन संध्याकालीन बादलों का सिंदूरी चित्रण किशनगढ़ शैली की विशेषताएं हैं। अभी जब हमने बीकानेर शैली की विशेषताएं देखी थी तो उसमें हमने ज्यादातर चित्रांकन जो है वो किसका देखा था, वहां पर जो चित्र है वह ज्यादातर जो जानवर थे या प्रकृति के जो सुंदर दृश्य है उससे संबंधित थे। और किशनगढ़ शैली यहाँ पर पुरुष और स्त्री इसकी जो विभिन्न आकृतियां हैं सुंदर तरीके से बनाई गई, उनके चित्र बहुत दिखाई देते हैं। इसके अलावा राधा कृष्ण के जो भी क्रीड़ाएं हैं ये सभी भी इस चित्र शैली की विशेषता रही है। और इसमें जो प्रमुख रंग यूज किए गए वो सफेद, गुलाबी, सलेटी और सिंदूरी।
किशनगढ़ शैली के चित्रकारों में अब यहाँ इंपॉर्टेंट लाइन याद करने वाली है कि इनके चित्रकारों में नानक राम, सीताराम, सूरज ध्वज, मूलराज, मोर ध्वज, निहाल चंद, बदन सिंह, रामनाथ, सवाईराम और लालडी दास इनके नाम प्रमुख हैं। तो यहाँ पर पूछा जा सकता है बीकानेर शैली के प्रमुख चित्रकार, किशनगढ़ शैली के प्रमुख चित्रकार। नेक्स्ट है अजमेर शैली। राजनीतिक उथल पुथल और धार्मिक प्रभावों के कारण अजमेर शहर में जहां दरबारी एवं सामंती संस्कृति का अधिक प्रभाव रहा, वहीं गांवों में लोक संस्कृति तथा ठिकानों में राजपूत संस्कृति का वर्चस्व बना रहा। भिड़ाए सावर, मसूदा, जूनिया जैसे ठिकानों में चित्रण की परंपरा ने अजमेर शैली के विकास और संवर्धन में विशेष योगदान दिया। अब देखिए कि जूनिया का चांद, सावर का तैयब, नांद का राम सिंह भाटी, खरवा से जालजी और नारायण भाटी, मसूदा से माधव जी, राम, अजमेर के अल्लाह बख्श, उसना साहिबा स्त्री चित्रकार विशेष रूप से उल्लेखनीय है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि मुगल चित्रकारों का प्रभाव ज्यादा रहा, तो यहाँ पर ज्यादातर चित्रकार जो थे वो मुगल थे। जूनिया के चांद द्वारा अंकित राजा पाबूजी का सन सोलह सौ अट्ठानवे का व्यक्ति चित्र इस शैली का सुंदर उदाहरण है। तो ये लाइन जो है वो याद रखिएगा, यहाँ से लेकर कि जूनिया के चांद द्वारा अंकित जो राजा पाबूजी का सन सोलह सौ अट्ठानवे का व्यक्ति चित्र जो है वो इस शैली का सुंदर और अनुपम उदाहरण है। यही एक कलम रही जिसको हिंदू मुस्लिम ईसाई धर्म को समान प्रश्रय मिला यानी आश्रय मिला। नागौर उपशैली में लकड़ी के कंबाडों एवं किले के भित्ति चित्रण में मारवाड़ शैली का प्रभाव दिखाई पड़ता है। वृद्धावस्था के चित्रों को नागौर के चित्रकारों ने अत्यंत कुशलता पूर्वक चित्रित किया है। तो अब देखिए वृद्धावस्था के चित्रों को किन चित्रकारों ने चित्रित किया है, तो आप वहां पर आंसर क्या लगाएंगे, वहां आंसर लगाएंगे नागौर के चित्रकार। ठीक है, इंपॉर्टेंट लाइन है, याद रखनी है, क्योंकि ये लाइन जो है वो आपने किसी भी शैली में नहीं देखी। नागौर के चित्रकारों ने वृद्धावस्था के चित्रों को कुशलतापूर्वक चित्रित किया। पारदर्शी वेशभूषा भी इस की विशेषता रही, किसकी, नागौर शैली की। जैसलमेर शैली का विकास मुख्य रूप से महारावल हरराज, अक्षय सिंह, मूलराज के संरक्षण में हुआ। मूमल जैसलमेर शैली का प्रमुख चित्र है। अब देखिए मूमल पूछा जा सकता है नाम कि मूमल क्या है, तो ये चित्र है जैसलमेर शैली का। जैसलमेर शैली की एक प्रमुख विशेषता यह है कि इस पर मुगल और जोधपुर शैली का प्रभाव नहीं, यह एकदम स्थानीय शैली है। कौन सी, जैसलमेर शैली। ठीक है, तो इस पूरे पैराग्राफ में दो लाइन इंपॉर्टेंट रही हैं जो आपको याद होनी चाहिए कि मूमल जो है वो जैसलमेर शैली का प्रमुख चित्र है। इसके अलावा वृद्धावस्था के चित्रों को एकमात्र नागौर के चित्रकारों ने ही अत्यंत कुशलतापूर्वक चित्रित किया है। और नागौर क्या है, एक उपशैली है।
तो शैलियों के बारे में, उपशैलियों के बारे में हम स्टार्टिंग में ही देख चुके हैं। जोधपुर के दक्षिण में स्थित गोंडवान भूखंड में घाणी राव एक प्रमुख ठिकाना है। चित्रकार नारायण छज्जू एवं कृपा राव ने नमी नवीन चित्र शैली का निर्माण किया, जिससे घाणी राव को मारवाड़ की एक उपशैली के रूप में महत्व दिया जा सकता है। तो चित्रकार जो है वो नारायण, छज्जू एवं कृपा राम, इन्होंने इस चित्र शैली का निर्माण किया। नेक्स्ट देखिए हांडोती शैली। चौहान वंशी हांडाओं का प्रभुत्व कोटा, बूंदी, झालावाड़ इस क्षेत्र में रहा, इसलिए यह हांडोती क्षेत्र कहलाया। बूंदी शैली, कोटा शैली, झालावाड़ शैली आदि को हांडोती शैली के अंतर्गत माना जाता है। तो यहाँ पर समझाने वाली कोई बात नहीं है, हमें पता है हांडोती क्षेत्र कोटा, बूंदी और झालावाड़। सबसे फर्स्ट है बूंदी शैली। चित्रकला की बूंदी शैली मेवाड़ चित्रकला से प्रभावित थी। समय समय पर बूंदी शैली में ग्रंथ चित्रण एवं लघु चित्रों के माध्यम से इतना चित्रण हुआ कि आज संसार भर के संग्रहालयों में बूंदी शैली के चित्र मिलते हैं। राव शत्रुशाल छत्रसाल हांडा के काल में इस शैली का विशेष रूप से विकास हुआ। किस शैली का? बूंदी शैली का। राव छत्रसाल ने प्रसिद्ध रंग महल बनवाया, जहां पर बहुत सारे सुंदर भित्ति चित्र जो है वो बनवाए, जो कि विश्व प्रसिद्ध है। भाव सिंह तथा उनके पुत्र अनिरुद्ध सिंह ने मुगल शासकों के निर्देशों से दक्षिण भारत के युद्धों में भाग लिया, जिससे अब जब दक्षिण भारत के युद्धों में भाग लिया भाव सिंह और उनके पुत्र अनिरुद्ध सिंह ने, तो दक्षिण भारत की शैली जो है वह भी लेकर आए होंगे, जिसमें बूंदी शैली में दक्षिण शैली का प्रभाव भी समाविष्ट हुआ। चित्रशाला का निर्माण राव उम्मेद सिंह के समय हुआ। अब देखिए, राव उम्मेद सिंह के समय में चित्रशाला का निर्माण जो है वह हुआ। राव उम्मेद सिंह, इनका जंगली सुअर का शिकार करते हुए बनाया चित्र जो है वो फेमस है। राजा उम्मेद सिंह के काल में बूंदी शैली में नवीन मोड़ आया, जिसमें भावनाओं की सरलता, प्रकृति की विविधता, पशु पक्षी, सतरंगे बादल, जलाशयों आदि के चित्रण की भी बहुलता दृष्टिगत होती है। तो बूंदी शैली जो है वह उसका विकास जो है वो राव शत्रुशाल हाड़ा के समय हुआ, लेकिन राव उम्मेद सिंह के समय काफी सुंदर तरीके से, नवीन तरीके से चित्र जो है वो बनने लगे। चित्रशाला का निर्माण जो है वो राव उम्मेद सिंह के समय हुआ और इनका जो चित्र है वह जंगली सुअर का शिकार करते हुए बनाया गया है, जो बहुत प्रसिद्ध है।
इसके बाद है बूंदी शैली की कुछ विशेषताएं, तो जिनको हम पढ़ लेते हैं। यहाँ पर थोड़ा बहुत आपको याद नहीं करना है इसमें से, लेकिन फिर भी आपको समझना चाहिए कि बूंदी शैली की क्या विशेषताएं हैं। बूंदी शैली की आकृतियां लंबी, शरीर पतले, स्त्रियों के अधर लाल, मुख गोलाकृत और चिबुक पीछे की ओर झुकी छोटी होती है। आकाश में उमड़ते हुए काले कजरारे मेघ, बिजली की कौंध, कौंध क्या होता है? बिजली की जो चमक होती है, घनघोर वर्षा, नदी में उठती जल तरंगे, हरे भरे वृक्ष, उन पर चह चहकती चिड़िया, नाचते मयूर एवं कालाबाजी दिखाते वानर, पहाड़ की तलहटी में विचरण करते वन्य जीवों का चित्रण बड़ा ही मनोहारी है। तो देखिए, जब पढ़ते वक्त ही इतना सुंदर महसूस हो रहा है तो सोचिए उन चित्रों को देखने पर कितना आनंद आता होगा। जहां पर देखिए आपको नदी में उड़ती जल तरंगे भी दिख रही हैं, हरे भरे वृक्ष भी दिख रहे हैं, चिड़िया का चहकना भी है, नाचते मयूर भी हैं, कलाबाजी भी हो रही है, पहाड़ की तलहटी में विचरण करते वन्य जीवों का चित्रण बहुत ही मनोहारी है। बूंदी शैली में पशु पक्षी चित्रण को विशेष महत्व दिया गया। अब ये लाइन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कुछ शैली जो होती है उनकी एक बिल्कुल अहम विशेषता होती है जो कि आपको याद रखनी है कि बूंदी शैली में पशु पक्षी चित्रण जो है वो बहुत ज्यादा महत्व दिया गया है। स्थापत्य का राजपूती वैभव, श्वेत गुलाबी लाल, हिंगलू हरा आदि रंगों का प्रयोग बूंदी कलम की विशेषता रही है। राग रागनी, नायिका भेद, ऋतु वर्णन, बारहमासा, कृष्ण लीला, दरबार, शिकारी, हाथियों की लड़ाई, उत्सव अंकन आदि शैली के चित्राधार रहे हैं। और इस चित्र शैली के जो प्रमुख चित्रकार हैं वो तो याद ही रखने हैं, सुरजन, अहमद अली, रामलाल, श्री किशन और साधु राम, ठीक है। नेक्स्ट हम करेंगे कोटा शैली। अब कई बच्चे जो है वो सोचते होंगे कि इनको केवल पढ़ने से क्या होगा, हमें तो इनको याद रखना है। देखिए, पढ़ने से कंसेप्ट क्लियर होता है और जब हम याद करते हैं कोई भी चीज़ तो लंबे टाइम तक जब याद रहती है जब हमें उसका स्टार्टिंग से एंड तक का पॉइंट पूरा पता होता है। इसीलिए चैप्टर को पढ़ना जो है वो बहुत जरूरी होता है। आप आज नहीं पढ़ेंगे, आप कल को आपको ये चैप्टर जो है वो पढ़ने ही पड़ेंगे। इसीलिए आप लोगों की भलाई के लिए मेरा यही मानना है कि चैप्टर को आप पढ़िए, रीडिंग करिए, एक बार करिए, दो बार करिए और फिर क्वेश्चन आंसर को करिए। कितना ईजी लगेगा आपको ये आप नहीं जानते हो, तो मैं बार बार इस चीज को बोलती हूँ। जो बच्चे केवल क्वेश्चन आंसर के ऊपर डिपेंड है कि केवल क्वेश्चन आंसर ही हम फटाफट से याद कर लेंगे, वो बहुत जरूरी है, लेकिन उससे भी ज्यादा जरूरी है कि आप चैप्टर को पढ़ने के बाद उन क्वेश्चन आंसर को लगाइए।
कोटा शैली, कोटा चित्र शैली का स्वतंत्र अस्तित्व स्थापित करने का श्रेय महाराव राम सिंह को है। ठीक है, तो महाराव राम सिंह इनको जाता है कोटा चित्र शैली को स्थापित करने का श्रेय। उनके बाद महाराव भीम सिंह ने कोटा राज्य में कृष्ण भक्ति को विशेष महत्व दिया, जिसके फलस्वरूप कोटा शैली में बल्लभ संप्रदाय का पूर्ण प्रभाव दिखाई देता है। तो बल्लभ संप्रदाय जहां पर हमें राधा कृष्ण के चित्र जो है वो दिखाई देंगे। कोटा शैली का चरमोत्कर्ष उम्मेद सिंह के समय हुआ। कोटा के मुसविर खाने के कलाकारों ने भित्तियों पर बड़े बड़े चित्र बनाने के साथ ही बड़ी बड़ी वसलियों पर शिकार का समूह चित्रण कर कोटा शैली को विशिष्टता प्रदान की। घने जंगलों में शिकार की बहुलता के कारण कोटा शैली में इस समय शिकार का बहुरंगी वैविध्यपूर्ण चित्रण हुआ, जो इस शैली का प्रतीक बन गया। इस शैली में नारियों, रानियों इनको भी शिकार करते हुए दिखाया गया है। और कोटा शैली के जो प्रमुख चित्रकार हैं वो कौन है? रघुनाथ, गोविंदराम, डालू, लक्ष्मीराम और नूर मोहम्मद। ठीक है, तो प्रमुख चित्रकार रघुनाथ, गोविंदराम, डालू, लक्ष्मीराम और नूर मोहम्मद किसके हैं? कोटा चित्र शैली के प्रमुख चित्रकार। स्त्री आकृतियों का कोटा शैली में अत्यंत सुंदर चित्रण हुआ। पीन अधर स्त्री आकृतियों का कोटा शैली में अत्यंत सुंदर चित्रण हुआ। वही बूंदी शैली में पशु पक्षियों का चित्रण जो है वो ज्यादा फेमस हुआ। पीन अधर, सुदीर्घ नासिका, पतली कमर, कपोल खिले हुए सुंदर अलकावली नारी आकृति को जीवंतता प्रदान करती है। ऐसा लगता है मानो कि ये बिल्कुल सचमुच की ही स्त्री या नारी दिखाई दे रही हो। इसके अलावा पुरुष पुरुषों के भी चित्र इसमें बने, लेकिन सबसे ज्यादा स्त्रियों की आकृतियां जो है वह कोटा शैली में अत्यंत सुंदर चित्रण बताती है। पुरुषाकृति में वृषभ कंधे, उन्नत भौएं, मांसल देह, मुख पर भरी भरी दाढ़ी और मुखे मूछे, तलवार, कटार आदि हथियारों से युक्त वेशभूषा और मोती जड़ित आभूषण इस छवि को चार चांद लगाते हैं। कोटा शैली में हल्के हरे, पीले, नीले रंग का बहुतायत से प्रयोग हुआ। तो ये हांडोती चित्र शैली जो है वो हमने यहाँ तक पढ़ी। नेक्स्ट वीडियो में हम झालावाड़ शैली जो है वो पढ़ेंगे। चैप्टर जो है वो आपका कंप्लीट हो जाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.